जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या कहा, if the eight digit number seven eight nine x five three one Y is divisible by 72 then the value of five x minus three Y. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि ये जो नंबर है पूरा पूरा 72 से डिविजिबल है, तो आपको बताना है फाइव एक्स माइनस का थ्री वाई की वैल्यू क्या होगी। तो इसमें मुझे एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अगर मैं ध्यान से देखूं ये नंबर मेरा अगर 72 से डिविजिबल है तो इसके फैक्टर यानी नाइन इंटू में एट से भी डिविजिबल होना चाहिए, क्योंकि इसके फैक्टर तो इससे डिविजिबल होगा होगा। और 8 की जो प्रॉपर्टी है वो क्या कहती है कि अगर किसी नंबर के लास्ट के तीन नंबर 8 से डिविजिबल है तो वो पूरा पूरा नंबर 8 से डिविजिबल होगा। और 9 की प्रॉपर्टी कहती है सभी नंबरों को जोड़ दीजिए और जोड़ने के बाद उसे 9 से डिवाइड कीजिए, अगर वो 9 से डिवाइड हो रहा है तो वो पूरा पूरा मेरा 9 से डिविजिबल होगा। तो इन्हीं प्रॉपर्टी का हम यूज़ करेंगे और अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, हम 9 की प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ से कितना मेरे पास में 5 और 3 8 और 1 9। अगर 9 को मैं 9 से डिवाइड करूँगा तो मेरे पास रिमाइंडर कितना बचेगा, 0 बचेगा। 9 है तो यानी कि रिमाइंडर 0 बचेगा। तो ये कितना होगा, आ, ये 8 और 1 9, यानी कि रिमाइंडर कितना बचेगा मेरे पास में आपका 6 बचेगा। तो 6 प्लस का x प्लस का y डिवाइड बाय 9, ये पूरा पूरा 9 से डिवाइड होगा, एग्जामिनर ने दिया मुझे। तो अब देखिए इस 9 में से अगर मैं 6 माइनस करूँ तो डिफरेंस कितना आ रहा है, 3 आ रहा है, यानी कि x और y की जो वैल्यू होनी चाहिए मेरे पास में वो कितनी होनी चाहिए, 3 होनी चाहिए। तो अब मेरा हो सकता है कि x की वैल्यू मेरे पास कितनी 1 हो और y की वैल्यू मेरे पास में 2 हो, या फिर y की वैल्यू मेरे पास में 2 हो और x की वैल्यू मेरे पास में 1 हो। अब ये कैसे कंफर्म होगा, अब ये कंफर्म होगा आपकी 8 की प्रॉपर्टी से। तो यहाँ देखिए लास्ट के 3 नंबर कितने मेरे पास में आपका 3 1 और y। y की जगह मैं क्या रखूंगा आपका, पहली बात तो मुझे इवन नंबर रखना पड़ेगा क्योंकि ये 8 है, 8 किसका फैक्टर है, 2 का और 4 का। तो 2 की प्रॉपर्टी क्या कहती है, लास्ट का तो इवन नंबर तो चाहिए चाहिए मुझे। इसका मतलब है यहाँ तो मेरे को चेक करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये मुझे पता लग जाएगा कि मेरे पास में जो y की वैल्यू होगी वो मेरे पास 2 होगी और x की वैल्यू जो होगी मेरे पास में 1 होगी। तो यहाँ पर अगर मैं x की वैल्यू में 1 रखूंगा, y की वैल्यू 2 रखूंगा, तो ये कितना हो जाएगा, 6 और 3 9, और 9 पूरा पूरा डिविजल जाएगा। इसका मतलब मेरे पास जो वैल्यू आई है वो y की 2 आई है और x की 1 आई है। अब इसी वैल्यू को आप यहाँ रख दीजिए, 5, x कितना मेरे पास में 1 माइनस का 3 इंटू में 2, तो ये कितना होगा 5 माइनस का 6 बराबर में होगा माइनस का 1, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।